मैं राम विचार निताम सत्य निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूँ कि मैं विधित रस्थाफित भारत के समिधान के प्रति सची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंता अशुचन रखूंगा मैं 36 गर राज के मंत्रे के रुप में अपने करतब्यों का सरधा पुर्वक और सुध अंतकरन से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के विना सभी प्रकार के लोगों के प्रति समिधान और विधी के अनुसार नयाय करूंगा मैं मैं राम विचार नेताम सत निष्ठा से प्रतिग्यान करता हूं कि जो भी से 36 गर राज के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी बेक्तिया बेक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतवियों के समयक निरोहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं परत्यक्ष अथ्वा आपरत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा अच्छित अपर आपर अबाट नहीं करूंगा है मैं दयाल दास पगेल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सव्धान के पती सच्ची सद्धा और निश्चा रखूंगा मैं भारत की दर्वता और अखंता अक्चुम रखूंगा मैं 36 राजिच के मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों का सद्धा पुर्वक्त और सुद्ध अंदिकरन से निर्वन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रति सव्धान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं दयालदास भगेल इसवर की सपत लेता हूँ कि जो विसे 36 राजिच के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथ्वा मुझे याथ होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतब्यों के सम्रक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रत्यक्ष अथ्वा अप्रत्यक्ष रुप से संसुचित या प्रगट नहीं करूंगा इसा में या प्रत्यक्ष रुप दॉप झाला थे सिवाए जबकि यादिए ऑच्ट करूंगा आप आप करूंगा अप्रत्यक्ष रुप से सम्र्प चार्ट यादोंगा इसा क्यों प्रत्यक्ष रुप श्री केदार कश्यप मैं मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित मैं भारत के सविधान के परती सची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंता अच्छून रखूंगा मैं छतिगड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुरुवक और सुद्ध अंतरकरण से निर्भान तथा मैं भै या पच्छपात, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुसार न्याय करूंगा मैं केदार कश्यप इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय चत्तिगण राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री की रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेचित हो मैं परत्यच्छ अपरत्यच्छ रूप से संसुजित या प्रकट नहीं करूंगा श्री लखनलाल देवांगन मैं लखनलाल देवांगन इस्वर की सपत लेता हूं कि विधी के द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सचीश रधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखनता अप्छूर रखूंगा मैं 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तवियों का स्रद्धा पुर्वक और सुद्ध अंत करण से निर्वान करूंगा तथा मैं भाय या पक्षपात, अनुराग या दोईस के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अंसार नियाई करूंगा मैं लखनलाल दमागन इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशाए 36 गर्राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाये जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति अब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों के समयोग निर्वान के लिए ऐसा करना अपेच्छित हो मैं प्रतेक छाथ्वा अप्रतेक छरूप से संसूचित या प्रगट नहीं करूंगा झाल अबकि आपेच्छित हो श्री श्याम बिहारी जैस्वाल मैं मैं स्याम बिहारी जैस्वाल इस्वर की सपत लेता हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के संविधान के प्रती सच्ची सरद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंटता अच्छुन्य रखूंगा। मैं 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में अपने करतव्यों का सरद्धा पुर्वक और सुध अंता करण से निर्वहन करूंगा। तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सम्विधान और विधी के अनुसार नय करूंगा। मैं स्यांबिहरी जैस्वाल इस्वर की सबत लेता हूं कि जो भिसे 36 गड़ राज्य के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतव्यों के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना या पेक्चित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा झाल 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 श्री ओपी चौधरी मैं ओपी चौधरी इस्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची स्रद्धा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अच्छोंड रखूंगा मैं 36 गर राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध अंतह करण से निर्वहन करूंगा तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविंधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं आप्रत्यक्ष रूप से संसुचित या प्रकट नहीं करूंगा आप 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 हम आप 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 कर दो श्रीमती लक्ष्मी राजवाडे मैं लक्ष्मी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूं कि मैं विधी द्वारा इस्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगी मैं भारत की प्रभूता और अखंडता अचुर्ण रखूंगी मैं 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में अपने कर्तव्यों का स्रद्धा पूर्वक और सुध अंताकरण से निर्वहन करूंगी तथा मैं भय या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती सविधान और विधी के अनुशार नय करूंगी मैं लक्षमी राजवाडे इश्वर की शपत लेती हूँ कि जो विशे 36 गड़ राजे के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथ्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के शिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतव्यों के शम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अप्यक्षित हो मैं प्रतक्ष और अप्रतक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगी कि अप्रतक्ष रूप से संसूचित हैंगी कि अप्रतक्ष रूप कि अप्रत करते हैं अप्रतक्ष रूप प्रता हुआ श्री टंकराम वर्मा मैं 36 राज्य के मंत्री के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पुर्वक और सुध्ध अंत्हकरण से निर्वान करूंगा तथा मैं भै या पक्षपात अनुराग या देश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती शमिधान और विधी के अनुसार नियाय करूंगा मैं टंक राम वर्मा इस्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय 36 राज्य के मंद्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्यात होगा उसे किसी ब्यक्ति या ब्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंद्री के रूप में अपने कर्तब्य के सम्यक निर्वहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूंगा कि भाजयुश ङओगो प्रकट कर दो एंगति बाद़ों के लिए स casino कि मैं ईबकि घसे कि रूप के सिर्चप नहीं कर नहीं क। नहीं कर JSाने कर्के सिवा क creo माननी राजिपाल महोदे आज की कारिवाही समात घोशित करने के लिए क्या आपकी अनुमती है महोदे